हाँ जी दोस्तों, अब Buyback में अब ज़्यादा हमारे पास में वीडियो बचे नहीं है, ठीक है, दो तीन क्वेश्चन है और आपके पास में Buyback का ICAI Module भी ख़त्म, ठीक है। इसके बाद आपके पास में नेक्स्ट चैप्टर हम स्टार्ट कर देंगे। अच्छा, तो जल्दी से हम ये दो जो क्वेश्चन बाकी है Practical Question में एक दो क्वेश्चन बाकी है वो कंप्लीट कर लेते हैं। Playlist की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दी, अगर कोई नया स्टूडेंट है तो उनको बता दूं कि सारे के सारे वीडियोस को मैंने playlist में अरेंज करके आपको प्रोवाइड कर दी है और playlist की लिंक हर एक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में है, तो किसी भी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में चेक करेंगे playlist की लिंक मिल जाएगी। तो कोई अदर इलस्ट्रेशन Practical Question में भी आपको डाउट है तो आप वीडियो देख सकते हैं, ठीक है जी। चलिए जल्दी से अब हम यहाँ पे अपना यहाँ पे स्टार्ट कर देते हैं। कहाँ पे क्वेश्चन आए थे हम, क्वेश्चन नंबर नाइन है, टेन है, बस आपके पास में दो ही क्वेश्चन है। इस वीडियो के अंदर हम क्वेश्चन नंबर नाइन डिस्कस कर लेते हैं। आइए जल्दी से। कहते हैं कि सर जी केजी लिमिटेड करके, खैर नाम में तो कोई लेना देना है नहीं, कहता है कि सर जी कोई कंपनी है जिनकी इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पे प्रोवाइड करी गई है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। कहते हैं शेयर कैपिटल है आपके पास में, रिजर्व एंड सरप्लस है और लॉन्ग टर्म बोरोइंग वगैरह चीज़ें, काफ़ी सारी चीज़ें गिवन है, ठीक है। नीचे क्या है, शेयर कैपिटल में कहता है कि सर इक्विटी शेयर कैपिटल ही आपके पास में केवल केवल, दूसरी कोई कैपिटल नहीं है। और रिजर्व एंड सरप्लस में security premium, general reserve, CRR, profit and loss account वगैरह चीज़ें आपके पास में है और property plant equipment, long term borrowing वगैरह है, ठीक है। आगे क्या कहता है सर जी, कहते हैं कि सर जी फर्स्ट अप्रैल 2001 को, ठीक है, फर्स्ट अप्रैल 2001 को कहता है कंपनी जो है अनाउंस करती है कि हम Buyback करेंगे आपके पास में 25% ऑफ इक्विटी शेयर्स। तो जितने भी इक्विटी शेयर्स है आपके पास में, कितने हैं इक्विटी शेयर्स आपके पास में, ये 1200 क्या है, इन लैक्स रुपीज़ है या फिर इन करोड़ है, कुछ बताया ही नहीं, ये इन लैक्स रुपीज़ होगा, ठीक है। यहाँ पे लिखा नहीं है, प्रिंटिंग मिस्टेक लग रही है, ठीक है, भूल गए, कोई दिक्कत नहीं है। कहता है इन लैक्स रुपीज़ होगा आपके पास में, क्योंकि बारह सौ रुपये तो होंगे नहीं, सीधी सी बात है, ठीक है। तो I think in lakh rupees हो सकते हैं या फिर इन करोड़ भी हो सकते हैं। सॉल्यूशन में देखेंगे तो पता चल जाएगा। हम अभी इन लैक्स रुपीज़ लेके चलते हैं। एक बार मैं एक काम करता हूँ, सॉल्यूशन से कंफर्म ही कर लेता हूँ। यहाँ पे लिखा नहीं है, एक बार बारह सौ बारह सौ, ओके, यहाँ पे कुछ लिखा नहीं है, ओके। एक बार सॉल्यूशन से कंफर्म कर लेते हैं हम। क्वेश्चन नंबर नाइन था ना, क्वेश्चन नंबर नाइन, अच्छा इन लैक्स ही है, देख लीजिए यहाँ पे इन लैक्स लिखा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे भी इन लैक्स लिख देना, ज़रूरत पड़ेगी आपको, ठीक है। इन लैक्स रुपीज़ आपके पास में है, ये चीज़ यहाँ पे लिख देना, ठीक है। कहता है बारह सौ लाख रुपए है, ठीक है। तो यहाँ पे ये चीज़ आपके पास में कहता है कि ट्वेल्व हंड्रेड लाख रुपीज़ आपके पास में कैपिटल है दस रुपये की एक है, तो नंबर ऑफ शेयर कितने होंगे sir, one twenty lakh rupees, sorry one twenty number of shares होंगे, ठीक है। तो वन ट्वेंटी लाख आपके पास में नंबर ऑफ शेयर हो गए, वन ट्वेंटी लाख आपके पास में नंबर ऑफ शेयर हो जाते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे हमने लिख दिया सर वन ट्वेंटी लैक्स, ठीक है, शेयर्स आपके पास में, ये आपके पास में क्या हो गया सर, शेयर्स 120 लाख शेयर्स आपके पास में हो जाते हैं, ठीक है सर। 120 लाख आपके पास में शेयर हो जाते हैं। इसका 25% हम क्या करने वाले हैं सर, वन ट्वेंटी फाइव परसेंट आपके पास में Buyback होने वाला है। तो कर दीजिए 120 ट्वेंटी फाइव परसेंट कितना आ रहा है सर, 120 इंटू ट्वेंटी फाइव परसेंट आपके पास में 30 लाख इक्विटी शेयर्स का Buyback होने वाला है। 30 लाख शेयर्स का आपके पास में क्या होने वाला है सर, Buyback होने वाला है, ठीक है सर। यहाँ पे 25% मतलब कि 30 लाख का आपके पास में Buyback होने वाला है, ठीक है सर। ये चीज़ भी आपके पास में क्लियर हो गई, हमने लिख लिया, ठीक है। इसके बाद कहता है कि सर Buyback आपके पास में पंद्रह रुपये के हिसाब से करेंगे, ठीक है। वैसे दस रुपये का शेयर है, पंद्रह रुपये में करेंगे, ऑब्वियसली पाँच रुपये क्या हो गया सर, प्रीमियम हो गया। ये वही सारी चीज़ें हैं जो ऑलरेडी हम इलस्ट्रेशन पार्ट में आपको समझा चुके हैं। तो यहाँ पे तो डायरेक्ट जनरल एंट्री आपके पास में करवा दूंगा, ठीक है, समझाने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि ऑलरेडी आपके पास में ऐसे चार पाँच इलस्ट्रेशन कर चुके हैं डिटेल में, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। कहता है कि सर जी हमने इसके लिए फॉर दिस पर्पज़, कहते हैं इसके लिए हमने एक इन्वेस्टमेंट भी बेच दिया, कहते हैं एक नहीं ऑल ऑल इन्वेस्टमेंट हमने सेल कर दिया सेवेंटी फाइव लाख रुपीज़ में, ठीक है। वैसे इन्वेस्टमेंट है कितने के वो देखना पड़ेगा, प्रॉफिट किया या फिर लॉस किया। तो कहते हैं आपके पास में जो इन्वेस्टमेंट है वो आपके पास में सेवेंटी फोर लाख रुपीज़ के है, आपने बेच कितने में दिया, सेवेंटी फाइव, ऑब्वियसली आपके पास में एक लाख रुपए का प्रॉफिट कर लिया आपने, बढ़िया जी, कोई दिक्कत नहीं है, एक लाख रुपए का आपने प्रॉफिट किया है, ठीक है, अच्छी बात है। कहते हैं इसके बाद पाँच अप्रैल 2001 को, ठीक है, फिफ्थ अप्रैल 2001 को कंपनी ने टारगेट अचीव कर लिया Buyback का, और थर्टीन अप्रैल 2001 को कहते हैं कंपनी ने एक इशू कर दिया है one fully paid of equity shares of rupees ten by way of bonus for every four equity shares. अच्छा, कहते हैं कि सर चार शेयर्स जिस, जिसके पास है, ठीक है, वो कब आपके पास में कहता है कि सर थर्टीन अप्रैल 2001 को जिस भी पर्सन के पास चार शेयर है, ठीक है, चार शेयर है, उन्हें कंपनी ने एक बोनस शेयर प्रोवाइड कर दिया। जिस भी पर्सन के पास चार शेयर्स है, ठीक है, उसको कंपनी ने एक बोनस शेयर्स प्रोवाइड कर दिया, बहुत बढ़िया, ठीक है, बोनस शेयर प्रोवाइड कर दिया, लेकिन ध्यान रहे सर थर्टीन अप्रैल को, ठीक है, कब सर, थर्टीन अप्रैल को जिनके पास चार शेयर है, तो थर्टीन अप्रैल को यहाँ पे मेन डेट है, ठीक है, थर्टीन अप्रैल के जिन अप्रैल को जिनके पास इक्विटी शेयर्स है उन्हें बोनस शेयर प्रोवाइड किया जाएगा। कहता है one one fully paid bonus share provide किया जाएगा जिनके पास आपके पास में चार शेयर्स है, ठीक है जी।
कोई दिक्कत नहीं, आगे बढ़ते हैं। कहते हैं कि सर जनरल एंट्री आप पास करके दिखा दीजिए, प्लस आप बैलेंस शीट भी प्रिपेयर करके दिखा दीजिए। छोटा सा क्वेश्चन पूछा है, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। तो सॉल्यूशन के साथ ही मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि अच्छे से तो हम ऑलरेडी इलस्ट्रेशन पार्ट समझ चुके हैं, तो यहाँ पे तो आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली। कहते हैं कि सर जी सबसे पहले तो क्या करेंगे, ये सॉल्यूशन ओपन कर लेता हूँ, समझा देता हूँ। ओके, देखिए क्वेश्चन में कहते हैं जनरल एंट्री पास करिए। सबसे पहले तो देखिए क्या किया है सर, फर्स्ट अप्रैल को हमने Buyback किया और उसी के साथ Buyback के लिए हमने जो है इन्वेस्टमेंट बेच दिया। सबसे पहले इन्वेस्टमेंट बेच दिया, उसकी एंट्री कर दो, ठीक है। इन्वेस्टमेंट बेचा है तो सीधी बात से पैसा मिलेगा आपको, तो बैंक अकाउंट डेबिट सबसे पहले तो सर जी, ठीक है। आपके पास में क्या होगा सर, बैंक अकाउंट आपके पास में डेबिट, ठीक है, पैसा मिल रहा है बैंक अकाउंट डेबिट, ठीक है सर, ये चीज़ क्लियर। इसके सामने सर जी बैंक में पैसे कितना मिला ये सबसे पहले बताइए। सेवेंटी फाइव लाख रुपीज़ में बेचा है तो सेवेंटी फाइव लाख रुपीज़ बैंक में मिले, ठीक है सर। इसके बदले क्या गया सर, इन्वेस्टमेंट गया, इन्वेस्टमेंट बेचा, ठीक है, इन्वेस्टमेंट असेट थी वो बेच दी, तो इस क्रेडिट होगा, सीधी सी बात है, क्योंकि असेट की डेबिट साइड होती है, उसे बेच देते तो उसे क्रेडिट करना चाहिए, तो टू इन्वेस्टमेंट अकाउंट, ठीक है। अब इन्वेस्टमेंट गया कितने का, तो कहते हैं कि सर इन्वेस्टमेंट तो आपके पास में सेवेंटी फोर लाख रुपीज़ का था जो हमने बेच दिया, ठीक है, गया सेवेंटी फोर का, मतलब कि सेवेंटी फोर का इन्वेस्टमेंट गया, उसके सामने सेवेंटी फाइव लाख रुपीज़ मिले हमको, तो सीधी सी बात है आपने प्रॉफिट किया है, profit on sale of investment आपके पास में वन लाख, ठीक है। प्रॉफिट किया है तो सीधी सी बात है रिजर्व एंड सरप्लस में जाके आपके पास में ऐड हो जाएगा, ठीक है। तो एक काम करते हैं, वैसे बैलेंस शीट पूछा है इसलिए साथ साथ प्रिपेयर करना पड़ेगा। सबसे पहले तो ये इन्वेस्टमेंट पे कैंसिल कर देते क्योंकि ये तो बेच दिया, ख़त्म हो गया। प्लस आपके पास में जो रिजर्व एंड सरप्लस में आपके पास में एक नया चीज़ आ जाएगी, प्रॉफिट एंड लॉस। अच्छा, profit and loss account already है, तो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में आपके पास में एक लाख ऐड हो जाएगा प्रॉफिट का मिला वो, ठीक है जी, मिला आपके पास में, तो आपके पास में हो जाएगा one seventy one lakh rupees आपके पास में one seventy one lakh rupees आपके पास में प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट का क्या हो जाएगा सर, बैलेंस क्लियर है आपके पास में। आगे बढ़ते हैं, कहते हैं सर जी अब हम क्या करेंगे सर, Buyback की एंट्री कर देंगे, ठीक है। Buyback किया है, अब उसकी एंट्री करेंगे। Buyback की एंट्री वैसे तो सबसे पहले दो दो की पेयर में चार हम एंट्री करते हैं, ठीक है, इलस्ट्रेशन वन से पढ़ाता आ रहा हूँ। तो कहते हैं कि सर जी सबसे पहले Buyback हो रहा है तो कैपिटल कम होगी, equity share capital account debit. दूसरा देख रहे हैं सर जी दस रुपये का शेयर पंद्रह रुपये में Buyback हो रहा है, प्रीमियम है इसमें, तो प्रीमियम अकाउंट डेबिट, ठीक है। अच्छा, इन लोगों ने कंबाइन एंट्री बना दी है, ठीक है। इसके बारे में भी मैं इलस्ट्रेशन पार्ट में समझा चुका हूँ कि आईसीआई कभी-कभी कंबाइन लगा देता है, कभी-कभी सेपरेट लगाता है। हम ऑलरेडी सेप-, ऑलवेज सेपरेट ही लगाएंगे ताकि कोई दिक्कत ना आए। तो आप यहाँ पे क्या लिखेंगे सर, आप यहाँ पे लिख सकते हैं premium on buyback account debit, फिर प्रीमियम को सिक्योरिटी प्रीमियम से राइट ऑफ करेंगे। तो ये सारी चीज़ें मैं ऑलरेडी पढ़ा चुका हूँ। यहाँ पे डायरेक्टली सिक्योरिटी प्रीमियम अकाउंट लिख दिया, इन लोगों ने कंबाइन एंट्री आपके पास में लगा दी, ठीक है सर, ये चीज़ आपको वैसे भी पता है क्योंकि मैं आपको ऑलरेडी समझा चुका हूँ। ठीक है, तो कहता है equity share capital account debit, security premium account debit to buyback और Buyback डेबिट टू बैंक। ठीक है सर, अब अमाउंट की बात करते हैं। सबसे पहले शेयर कैपिटल, शेयर कैपिटल में ऑलवेज फेस वैल्यू लिखी जाती है सर। अच्छा, Buyback कितने शेयर का करने वाले हैं सर? थर्टी लाख। एक शेयर की प्राइस क्या है सर? टेन रुपीज़, तो थर्टी इंटू टेन मतलब कि थ्री हंड्रेड लाख, खत्म। इसके बाद कहता है सर प्रीमियम कितना है सर? पाँच रुपये, दस रुपये का शेयर पंद्रह में मतलब कि पाँच रुपये प्रीमियम है। थर्टी इंटू फाइव एक सौ पचास, वन फिफ्टी लाख रुपीज़। तो टोटल पेमेंट बनता कितना है करना? फोर फिफ्टी। और दूसरी एंट्री में आप पेमेंट कर देंगे फोर फिफ्टी का, काम खत्म। बस अब दो एंट्री आपके पास में इसी से रिलेटेड करनी है। सबसे पहला तो सीआरआर क्रिएट कर लो और दूसरा सिक्योरिटी प्रीमियम को क्या करना है सर? राइट ऑफ करना है। हालांकि इन लोगों ने तो कंबाइन एंट्री लगा दी है, इसलिए सिक्योरिटी प्रीमियम का राइट ऑफ की एंट्री यहाँ पे बनेगी नहीं, क्योंकि यहाँ पे कंबाइन एंट्री लगा दी है। बाकी हम सेपरेट सेपरेट लगाते तो यहाँ पे एक और एंट्री बनती, लेकिन यहाँ पे क्या करा है सर, इन लोगों ने कंबाइन एंट्री लगा दिया है, तो सिक्योरिटी प्रीमियम को ऑलरेडी यहाँ पे राइट ऑफ करके कंबाइन लगा दिया। ठीक है, तो अब एक ही एंट्री बचती है आपके पास में सीआरआर की। क्लियर है? तो सीआरआर की एंट्री लगा देंगे। सीआरआर कहाँ से क्रिएट करेंगे? सीधी सी बात है जनरल रिजर्व पीएनएल से हो जाता है। ठीक है, सीआरआर कितना क्रिएट करेंगे? सीधी सी बात है आपकी जो भी कैपिटल अमाउंट है, फॉर्मूला ऑलरेडी मैं लिखवा चुका हूँ, इलस्ट्रेशन नंबर टू थ्री कहीं पे लिखवाया है मैंने। ठीक है, कि आपके पास में जितना भी कैपिटल है वो अमाउंट और उसमें से अगर आपने कोई प्रेफरेंस शेयर इशू कर दिया है for the purpose of buyback तो वो माइनस कर देना। यहाँ पे कोई ऐसा कुछ हमने इशू नहीं किया, तो आपके पास में जो 300 है उसी का ही आपको सीआरआर क्रिएट करना पड़ेगा। तो सबसे पहले जनरल रिजर्व में से उठा लेंगे अमाउंट। जनरल रिजर्व में कितना अमाउंट है सर? 265, इनसफिशिएंट है, हमें 300 चाहिए, यहाँ पे 265 है, तो बाकी का कहाँ से उठाएंगे सर? आपके पास में पीएनएल से। पीएनएल में कितना अमाउंट है? 171 आपके पास में, पीएनएल में 171 है, तो वहाँ से ले लेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले यहाँ पे जनरल रिजर्व अकाउंट डेबिट, वहाँ से पूरा अमाउंट लिख ले, ले लेंगे 265, और बाकी का जो रिमेनिंग चाहिए 300 में से, ठीक है, वो पीएनएल से ले लेंगे आपके पास में। ठीक है जी, 35 और 2 सीआरआर आपके पास में, काम ख़त्म। ठीक है सर, ये चीज़ आपके पास में कंप्लीट। तो यहाँ पे भी मैं एंट्री कर दूँ, ठीक है, लिखते चलते हैं साथ साथ। सबसे पहले तो जनरल रिजर्व एकदम से खाली हो चुका है, ख़त्म हो चुका है। प्लस यहाँ पे वन जो 171 आपके पास में लाख रुपीज़ पीएनएल में दिख रहे थे, उसमें से 35 तो चले गए कहाँ पे सर? सीआरआर क्रिएट करने में। ठीक है सर, तो 35 चले गए। अब आपके पास में पीएनएल कहाँ कितना बचा? 171 माइनस थर्टी फाइव। अब पीएनएल में 136 बचा है, 136 लाख। ठीक है, पीएनएल में अब 136 लाख बचा है, लेकिन सीआरआर के नाम से एक और चीज़ यहाँ पे ऐड ऑन हो जाएगी। अच्छा, सीआरआर में पहले से 200 लाख रुपए पड़े हुए, ठीक है, वो पहले कभी का होगा, लेकिन अभी हमने जो क्रिएट किया वो भी इसमें ऐड ऑन हो जाएगा। तो 200 पहले से था, प्लस 300 आपके पास में ऐड हो जाएगा इस बार का। ठीक है, तो आपके पास में हो जाएगा 500।
ठीक है, 500 आपके पास में लाख रुपीस, क्लियर है आपके पास में, ठीक है, क्लियर, ये चीज़ आपके पास में ख़त्म। अब कहते हैं कि सर जी अब क्या किया, Buyback का काम तो ख़त्म हो गया, अब क्या किया है सर जी, कहता है कि फिफ्थ अप्रैल को आपके पास में Buyback का वैसे सारी चीज़ें हमने निपटा निपटा दी है। अब कहते हैं थर्टीन्थ अप्रैल आया, ठीक है जी सर, थर्टीन्थ अप्रैल आया। थर्टीन्थ अप्रैल को कहता है कि हमने बोनस इशू कर दिया, ठीक है, आप बोनस इशू करिए, कोई दिक्कत नहीं है। कहता है कि वो आपके पास में चार शेयर के बदले एक बोनस हमने दे दिया, ये आपके पास में है, ठीक है सर। लेकिन कहता है थर्टीन्थ अप्रैल को आपके पास में जितनी शेयर कैपिटल है, अब ध्यान रहे सर जी कि हमने Buyback कर लिया है तो आपके पास में थर्टी लाख शेयर्स का आपके पास में Buyback ऑलरेडी हो चुका है। तो जो वन ट्वेंटी लाख पहले दिया देखा करते थे आप, उसमें से थर्टी लाख ख़त्म हो चुके हैं। अब आपके पास में शेयर है कितने के, सिर्फ और सिर्फ ninety lakh rupees, sorry ninety lakh number of shares है दस रुपये वाले। तो इस पर आपको बोनस मिलेगा, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट था, इस पे आपको बोनस मिलने वाला है, ठीक है, वन ट्वेंटी पे नहीं, क्योंकि थर्टी तो ऑलरेडी Buyback हो चुका है। कब हो चुका है सर, फिफ्थ आपके पास में अप्रैल को, और बोनस इशू कब हो रहा है, थर्टीन्थ अप्रैल को। थर्टीन्थ अप्रैल को यहाँ पे Buyback कंप्लीट हो चुका है, ठीक है, और काम ख़त्म भी हो चुका है। तो अब 90 लाख शेयर्स पे आपके पास में क्या होगा सर, 90 लाख शेयर्स पे आपके पास में बोनस होगा। क्लियर है बात, ठीक है। तो 90 लाख शेयर्स पे आपके पास में बोनस होगा। तो देखिए यहाँ पे सीधी सी बात है सर, चार शेयर्स को हम एक आपके पास में बोनस दे रहे हैं, ठीक है, चार शेयर्स पे हम एक बोनस दे रहे हैं। टोटल थर्टीन अप्रैल को अवेलेबल शेयर्स है कितने सर, 90 लाख है। तो 90 लाख शेयर्स पे कितना बोनस जाएगा वो बताइए सर। 90 लाख शेयर्स पे कितना बोनस जाएगा, cross multiply 90 into one divide by four, ninety into one divide by four, आपके पास में twenty two lakh fifty thousand या फिर twenty two point five lakh shares आपके पास में बोनस के जाएंगे, ठीक है। Twenty two point five lakh shares, ये शेयर्स हमारे पास में शेयर्स मिले हैं, ठीक है, शेयर्स इंटू टेन करेंगे, दस रुपये के हिसाब से है तो इंटू टेन करेंगे तो अमाउंट मिल जाएगा, ठीक है। तो two hundred twenty five lakh rupees, ठीक है, तो ये अमाउंट आ गया। अब सीधी सी बात है, देखिए बोनस देते हैं तो बोनस तो एक फ्री शेयर्स होते हैं, आपको पता ही है। बोनस क्या होता है सर, एक फ्री शेयर होता है, उसके बदले पैसे नहीं मिलते, हम तो फ्री में आपको देते हैं, लेकिन इसके लिए फंड तो कंपनी को इकट्ठा करना पड़ता है। तो कहते हैं सर बोनस के लिए आप फंड कहाँ से इकट्ठा करेंगे, पैसा तो मिलने वाला नहीं है सामने से, ये तो फ्री में जा रहा है, तो बैंक अकाउंट डेबिट तो कुछ होगा ही नहीं, क्योंकि पैसा मिलने वाला नहीं है तो बैंक अकाउंट डेबिट कहाँ से होगा। तो बोनस के लिए यहाँ पे रूल इस तरीके का है कि बोनस के लिए कंपनी को खुद के जो रिजर्व एंड सरप्लस है वहाँ से आपके पास में फंड इकट्ठा करना पड़ता है, उसके बाद बोनस दे सकते हैं। कहते हैं कहाँ कहाँ से ले सकते हैं, तो सीधी सी बात है सबसे पहली प्रेफरेंस होती है सीआरआर से ले लो, सीआरआर आपके पास में बना पड़ा हुआ है अगर बैलेंस शीट में, तो वहाँ से ले सकते हैं। दूसरा कहता है कि सर सीआरआर में सफिशिएंट नहीं है तो सिक्योरिटी प्रीमियम से ले लो, या फिर जनरल रिजर्व, या फिर पीएनएल, ठीक है। तो आपके पास में मल्टीपल ऑप्शन होते हैं, कहीं से भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन प्रेफरेंस इसी तरीके से रखिए, C R R, security premium, general reserve और पी एन एल, ठीक है। तो सबसे पहले हमें 225 लाख रुपीस चाहिए। सबसे पहले मैं सी आर आर में देख लेता हूँ कितना अमाउंट पड़ा हुआ है। कहते हैं सी आर आर में आपके पास में 500 लाख रुपीस पड़ा हुआ है, तो सफिशिएंट पड़ा हुआ है, तो सी आर आर से ही काम हो गया, ठीक है। कहते हैं कि sir ji C R R account debit to bonus to share holder, पूरा लिखिए, यहाँ पे पूरा नहीं लिखा है, to bonus to share holder account और bonus to share holder account debit to equity share capital, क्योंकि कैपिटल इंक्रीज हो गई, इंक्रीज होती है तो क्रेडिट करना है, ठीक है। बोनस देने से इक्विटी शेयर कैपिटल इंक्रीज होती है, आपको पता ही है, ठीक है। तो यहाँ पे आपके पास में वो चीज़ हो जाती है, ठीक है, 225 लाख रुपीज़, 225, क्लियर है। अब इसकी एंट्री भी बैलेंस शीट में कर देते हैं सर जी। बोनस इशू करा है, कैपिटल इंक्रीज होती है, आपको पता ही है, ठीक है। तो 90 लाख शेयर्स तो पहले से थे, प्लस कितने हो गए 22.5 लाख और ऐड हो गए, तो यहाँ पे आपके पास में कैपिटल कितनी हो गई सर, कहते हैं सर जी 90 प्लस 22.5, तो शेयर्स की आपके पास में शेयर हो गए 112.5 शेयर्स, लाख शेयर्स, ठीक है। और इंटू टेन करेंगे तो कैपिटल का अमाउंट मिल जाएगा। ये चीज़ आपके पास में क्लियर है, ये चीज़ आपके पास में क्लियर है। इंटू टेन करेंगे तो ये आपके पास में अमाउंट मिल जाएगा। तो यहाँ पे 1200 हट के 1125 रुपीज़ आपके पास में आ जाएगा लाख, ठीक है। तो ये चीज़ भी आपके पास में हो जाती है, क्लियर है आपके पास में, ओके। और कैश एंड कैश इक्विवेलेंट को सही कर देना। कैश एंड कैश इक्विवेलेंट में क्या है सर, बैंक अकाउंट जहाँ जहाँ आया है वो ऐड ऑन करते जाएंगे। कैश एंड कैश इक्विवेलेंट में 740 तो पहले से था। कहता है कि इन्वेस्टमेंट बेचा तो 75 रुपीज़ मिला, ऐड करेंगे। इसके बाद कहता है सर बैंक अकाउंट यहाँ पे है, कहता है इक्विटी शेयर Buyback किया तो पैसा गया तो माइनस होगा सर, माइनस फोर फिफ्टी, ठीक है सर। इसके बाद बैंक अकाउंट कहाँ पे आ रहा है, इसके बाद बैंक अकाउंट कहीं पे नहीं आ रहा है, ठीक है, ख़त्म, ओके सर ख़त्म। तो यहाँ पे अमाउंट निकाल लेना, ये आपके पास में आ जाएगा सेवन फोर्टी थ्री सिक्सटी फाइव, ठीक है। तो बस बैलेंस शीट में मैं आपको एक बार कंफर्म करा देता हूँ, वही सारी चीज़ें हमने लिख ली है, कोई दिक्कत नहीं है। कहते हैं कि सर जी सबसे पहले आपके पास में share capital, share capital already बता चुका हूँ 1125 लाख, ठीक है। तो यहाँ पे वो चीज़। इसके बाद रिजर्व एंड सरप्लस में देख लो, रिजर्व एंड सरप्लस में क्या क्या चीज़ है। सिक्योरिटी प्रीमियम का एक एंट्री था ना, उसे भी एडजस्ट करना पड़ेगा सर। सिक्योरिटी प्रीमियम यहाँ पे, तो उसका भी एडजस्टमेंट कर लो सर। सिक्योरिटी प्रीमियम 175 है, उसका भी एडजस्टमेंट करना पड़ेगा, यहाँ पे कर लेता हूँ सर जी। सिक्योरिटी प्रीमियम में 150 कम हो गया, और इसके बाद कोई प्रीमियम वगैरह आ रहा है क्या कहीं पे? सिक्योरिटी प्रीमियम वहीं कहीं पे भी और नहीं आ रहा है।
तो बस Buyback के लिए जो प्रीमियम यूज़ करा उसे सेट ऑफ करने के लिए उसका सेट ऑफ कितना बनता था, 150 आपके पास में माइनस हो गया, बस इतना ही है, ठीक है। तो सिक्योरिटी प्रीमियम में अमाउंट कितना बचा, 175 माइनस 150, तो ये आपके पास में 25, ठीक है सर, ये आपके पास में 25। तो कहता है कि सर 25 आपके पास में। इसके बाद जनरल रिजर्व में क्या है, कुछ भी नहीं है। इसके बाद कैपिटल सीआरआर में कितना है सर, 500, ठीक है। 500 में से कुछ यूज़ करा था लास्ट में हमने बोनस के लिए, 225 यूज़ कर लिया है ना, तो वो माइनस करना पड़ेगा। तो आपके पास में 500 में से 225 माइनस कर देना, ठीक है, तो 275 बचेगा। तो मैं यहाँ पे एक काम करता हूँ, साइड में यहाँ पे लिखता चलता हूँ कि सबसे पहले सिक्योरिटी प्रीमियम का 25, यहाँ पे 25 बचा है, यहाँ पे कुछ भी नहीं है। सीआरआर में कितना बचा है, 275। और पीएनएल का कैलकुलेशन यहाँ पे हमने करा था, पीएनएल का कैलकुलेशन यहाँ पे हमने करा था, ये रहा 136, तो 136 है, ठीक है। तो टोटल मुझे बता दीजिए कितना यहाँ पे रिजर्व एंड सरप्लस में है, 25 प्लस 275 प्लस 136, तो आपके पास में यहाँ पे 436 आपके पास में आंसर आ जाएगा। 436 आपके पास में टोटल आपके पास में होना चाहिए रिजर्व एंड सरप्लस, ठीक है। वही चीज़ नोट्स टू द अकाउंट में लिखी हुई, जो मैं यहाँ पे लिखवा रहा हूँ वही यहाँ पे है, ठीक है। तो वही कैलकुलेशन आपको लिखनी होती है और कुछ नया नहीं है इसमें। इसके बाद डिबेंचर, डिबेंचर के साथ तो हमने कुछ किया ही नहीं, तो वही रहेगा जो है, ठीक है। जिसकी जनरल एंट्री कुछ हुई नहीं है वो तो ऐसा एज इट इज़ आपको कॉपी पेस्ट करना है। अच्छा, इसके बाद क्या है सर, प्रॉपर्टी प्लांट, अच्छा यहाँ पे ही है ना, अच्छा यहाँ पे कहता है कैपिटल हो गया, ठीक है। ये सर आपके पास में कैपिटल हमने काम ख़त्म कर दिया, रिजर्व एंड सरप्लस का काम खत्म कर दिया, लॉन्ग टर्म बोरोइंग में जो आपके पास में डिबेंचर वो खत्म हो गया, ट्रेड पेबल और अदर करंट लाइबिलिटी वो तो as it is copy paste करेंगे, उसके साथ भी हमने कुछ नहीं किया, ठीक है सर। इसके बाद प्रॉपर्टी प्लांट इक्विपमेंट में कुछ किया था क्या, प्रॉपर्टी प्लांट इक्विपमेंट में लैंड बिल्डिंग प्लांट इन, उसमें भी कुछ नहीं किया, तो क्या करेंगे सर, कॉपी पेस्ट आपके पास में, ठीक है, ये आपके पास में कॉपी पेस्ट। इसके बाद इन्वेस्टमेंट अब नहीं दिखेगा क्योंकि बेच दिया आपके पास में, देखिए इन्वेस्टमेंट नहीं है। इन्वेंट्री, ट्रेड रिसीवेबल ये तो एज इट इज़ आपके पास में रहेगा, हमने कुछ करा ही नहीं है। और आपके पास में कैश एंड कैश इक्विवेलेंट तो वहाँ पे 365 आपके पास में आ जाएगा, ठीक है। लीजिए आपके पास में बैलेंस शीट भी ख़त्म, ठीक है, और आपके पास में क्वेश्चन भी ख़त्म हो जाता है, ठीक है जी। चलिए।